नमस्ते, मैं manju kumari आज आप लोगों को Class 9 Sparsh का पाठ shukra tare ke saman का मैं PART 2 बनाने जा रही हूँ। इससे पहले मैं PART 1 भी बनाई हूँ, उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यह PART 2 है, तो PART 2 में लेखक क्या कहना चाहते हैं, तो लेखक कह रहे हैं कि इसके अलावा महादेव देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्र, मतलब यहाँ कह रहे हैं कि इसके अलावे जितने भी उनका काम था महादेव भाई का, उसके अलावे क्या करते थे वे देश विदेश के अग्रगण्य समाचार, मतलब प्रसिद्ध समाचार पत्र जो होता था देश और विदेश का, जो आंखों में तेल डालकर गांधी जी की प्रतिदिन की गतिविधियों को देखा करते थे। यानी वे लोग भी सचेत रहते थे, हरदम सतर्क रहते थे कि गांधी जी किस तरह क्या कदम उठाएंगे अपने देश की आज़ादी के लिए। तो उनकी जो भी गतिविधि समाचार पत्र में लिखते थे तो वे लोग आंखों में तेल डालकर, मतलब बहुत ही जागरूक होकर के, सचेत होकर उस पत्र को देखा करते थे, गतिविधि को देखा करते थे और उन पर बराबर टिकी टीका टिप्पणियाँ करते थे, मतलब उस पर जो है क्रिया प्रतिक्रिया करते थे। यहाँ से भी जो समाचार पत्र मिलता था, फिर विदेश में भी समाचार पत्र छपता था, तो एक जगह का समाचार पत्र दूसरे जगह का समाचार पत्र क्या होता था, आपस में टीका टिप्पणियाँ करते थे, मतलब अपनी राय देते थे कि क्या होना चाहिए। तो कभी-कभी क्या होता था, अंग्रेज लोग काफ़ी गुस्से में थे, वो लोग तो, वो लोग तो चाहते थे कि भारत देश पर ही हमेशा अधिकार बना के रहें, तो वे लोग कभी-कभी जो है काफ़ी कड़वे शब्द में भी टीका टिप्पणी करते थे, मतलब उसमें बातें लिखा करते थे। तो उनको आड़े हाथ लेने वाले लेख भी समय-समय पर लिखा करते थे, मतलब वही टीका टिप्पणी करते थे, क्रिया प्रतिक्रिया रिएक्शन होता था, लड़ाई झगड़े जैसी जो एक बात होती है उसमें लिखा जाता था। बेजोड़ कॉलम भरपूर चौकसाई, मतलब उनके जो कॉलम होते थे बहुत ही चौकस रूप से नज़र रखते थे उस पर। ऊंचे से ऊंचे ब्रिटिश समाचार पत्र, पत्रों की परंपराओं को अपनाकर, मतलब वहाँ जो है जो भी लिखा जाता था ब्रिटिश समाचार पत्र, जो ऊंचे से ऊंचे समाचार पत्र होते थे की परंपराओं को अपनाकर चलने का गांधी जी का आग्रह, तो वहाँ पर गांधी जी आग्रह करते थे कि कट्टर से कट्टर विरोधियों के साथ भी पूरी सत्यनिष्ठा में से उत्पन्न होने वाली विवेक युक्त विवाद करने की गांधी जी की तालीम रहती थी। यानी गांधी जी का कहना यह था, महादेव भाई को कहते थे कि चाहे कितना भी परिस्थिति आ जाए, अंग्रेज लोग कितना भी कट्टर से कट्टर प्रतिक्रिया लिखे उसमें समाचार पत्र में, तो उसको विनयपूर्वक जवाब देना है, न कि जैसे ईंट का जवाब पत्थर से कोई देता है, कड़वे शब्द में देता है। तो उनका आग्रह यह था कि कड़वे शब्द उनके लिए उपयोग नहीं करना है। तो महादेव भाई इसका पूरा पालन करते थे और जो भी समाचार पत्र में कुछ लिखने का होता था तो बड़े ही ध्यानपूर्वक उसको लिखते थे, प्रेम से लिखते थे और पढ़ने वाले को भी पता नहीं चलता था और बातें भी समझ में आ जाती थी और किसी को तकलीफ भी नहीं पहुंचता था। तो इस तरह के काम महादेव भाई करते थे। बहुत ही सतर्कता से समाचार पत्र में एक एक बात को बहुत ही सही ढंग से लिखते थे। तो यहाँ पर यही कहा गया है, इन सब गुणों ने तीव्र मतभेदों और विरोध प्रचार के बीच भी देश विदेश के सारे समाचार पत्रों की दुनिया में और एंग्लो इंडियन समाचार पत्रों के बीच भी व्यक्तिगत रूप से एमडी का सबका ला, को सबका लाडला लाडला बना दिया। मतलब इतने अच्छे ढंग से महादेव भाई एक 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 बात को समाचार पत्र में लिखते थे कि बातें भी कह दी और किसी को तकलीफ भी नहीं पहुंची। तो क्या होता था, उनके स्वभाव और विचार से सारे लोग प्रभावित हो गए और सबका लाडला वे बन गए, मतलब सब जगह वे प्रसिद्ध हो गए, सब सब उन्हें बहुत ही अच्छे नज़र से देखने लगे, सब की नज़र उनके ऊपर रहती थी और बहुत ही उनके ऊपर सबकी श्रद्धा थी। आगे बता रहे हैं कि गांधी जी के पास आने के पहले अपने <clears throat> विद्यार्थी अवस्था में महादेव ने सरकार के अनुवाद विभाग में नौकरी की थी। अब यहाँ पर बताने का कोशिश लेखक कर रहे हैं कि गांधी जी के पास जब महादेव भाई की मुलाकात होती है, इससे पहले महादेव भाई क्या काम करते थे, इन सब गतिविधियों को यहाँ लिखा गया है। तो इसमें कहा गया है कि गांधी जी के पास आने से पहले अपनी विद्यार्थी अवस्था में जब वे पढ़ाई कर रहे थे तो महादेव ने सरकार अनुवाद विभाग में नौकरी की थी। अनुवाद विभाग मतलब कोई भी विषय होता है उसका अनुवाद करते थे। अलग अलग भाषाएं होती है तो हर भाषा का सबको जानकारी तो नहीं होता है। मान लीजिए संस्कृत भाषा है, इंग्लिश भाषा है, तो उसका इंग्लिश को क्या करते थे, हिंदी कर देते थे, हिंदी में उसको समझा के लिखते थे। फिर संस्कृत भाषा होती थी तो उसको भी क्या करते थे, हिंदी में। और जो भी मान लीजिए अगर कोई मराठी है तो मराठी भाषा में, गुजराती भाषा में, यह सब अनुवाद करने का काम उनको दिया गया था।
नर नरहरि भाई उनके जिगरी दोस्त थे और महादेव भाई के दोस्त कौन थे? नरहरि भाई। काफ़ी घनिष्ठ मित्र थे दोनों। दोनों एक साथ वकालत पढ़ते थे। मतलब दोनों वकालत की जो पढ़ाई होती है वे एक साथ दोनों नरहरि नरहरि भाई और महादेव भाई दोनों एक साथ वकालत भी किए थे। दोनों वकील थे। दोनों ने अहमदाबाद में वकालत भी साथ साथ ही शुरू की थी और दोनों की साथ साथ पढ़ाई हुई थी, इसलिए क्या हुआ, दोनों साथ साथ वकालत भी कुछ दिन किए थे। इस पेशे में आम तौर पर स्याह को सफ़ेद और सफ़ेद को स्याह करना पड़ता है। मतलब यहाँ पर लेखक यह कहते हैं कि वकील का क्या काम क्या होता है, अक्सर झूठ को सच कर देना और सच को झूठ कर देना, ऐसा होता है। कभी-कभी ऐसी भी परिस्थिति आ जाती है कि वकील को ऐसा करना पड़ता है, उन्हें सच को झूठ भी करना पड़ता है और झूठ को सच करना पड़ता है। तो यहाँ ये इसीलिए कहा गया है कि स्याह को सफ़ेद और सफ़ेद को स्याह करना पड़ता है। तो यह सब काम जो है <clears throat> उनको महादेव भाई को एकदम पसंद नहीं था, क्योंकि सच्चाई सच्चाई होता है और इस काम में काफ़ी झूठ भी बोलना पड़ता है, तो उनको इस काम में रुचि नहीं था। साहित्य और सरकार के साथ इसका कोई संबंध नहीं था। और साहित्य में क्या होता है, साहित्य को समाज का दर्पण कहा गया है। साहित्य एक सच्चा तस्वीर उपस्थित करता है मनुष्य के सामने। जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, कितना हम लोग नाइन्थ टेंथ का एक एक पार्ट, जैसे धर्म की आर दिए जल उठे, ऐसा जो पार्ट है एकदम सच्चाई से भरा हुआ है। तो साहित्य क्या करता है, सच्चाई को सबके सामने लाता है, उसमें झूठ का सहारा नहीं लिया जाता है। तो महादेव भाई का स्वभाव जो है, उनको अच्छे संस्कार मिले हुए थे, अच्छे परिवार से थे और उनके विचार जो हैं गांधी जी से मिलता हुआ विचार था। तो वे सत्य असत्य जब उन्हें बोलना पड़ता था तो उन्हें काफ़ी दुख होता था। साहित्य और सरकार के साथ इनका कोई संबंध नहीं था। लेकिन इन दोनों ने तो उसी समय टैगोर, शरतचंद्र आदि के साहित्य को उलटना पुलटना शुरू कर दिया था। मतलब शरतचंद्र और टैगोर, मतलब रविंद्रनाथ टैगोर का जो बहुत सारा लिखा हुआ पुस्तकें हैं, उनको ये लोग पढ़े थे। तो उसमें एक एक बात किस तरह से लिखा गया था, तो इन लोगों के ऊपर उसका बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा और वे लोग जान गए कि सच्चाई, मनुष्य को सच्चे रास्ते पे चलना चाहिए, ना कि इस सब चक्कर में पड़ना चाहिए। तो वे क्या किए, शरतचंद्र चट्टोपाध्याय जो लेखक हैं, उनका साहित्य भी पढ़े, उनका लिखा हुआ बहुत सारे बुक को पढ़े, फिर रविन्द्रनाथ टैगोर के का लिखा हुआ बुक भी पढ़े, तो फिर उनके अंदर जो है यह सब बातें आने लगी कि जीवन की सच्चाई क्या होती है और हमेशा मनुष्य को सत्य का सहारा लेना चाहिए, ना कि झूठ का सहारा लेना चाहिए। तो फिर उन्हें इस काम में, वकील के काम में उनको रुचि नहीं रही। चित्र चित्रांगदा कच देवयानी की कथा पर टैगोर द्वारा रचित विदाई का अभिशाप, मतलब यह सब पुस्तकें जब वे लोग पढ़े, शीर्षक नाटिका, शरद बाबू की कहानियाँ, शरदचंद्र चट्टोपाध्याय की कहानियाँ भी वे पढ़े आदि अनुवाद उस समय की उनकी साहित्यिक गतिविधियों की देन है। और जो है इनकी साहित्य को, शरदचंद्र चट्टोपाध्याय जी के साहित्य को पढ़े, रविन्द्रनाथ टैगोर के साहित्य को पढ़े, तो फिर उनके अंदर क्या हुआ, विचार का बदलाव आ गया, मतलब अच्छे गुण उनके अंदर आ गए। भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, मतलब महादेव भाई जो लिखते थे उनके हैंडराइटिंग इतनी अच्छी थी कि उसके जैसा कोई भी लिख नहीं सकते थे। मतलब एक एक बात को बहुत ही अच्छे ढंग से लिखते थे और उनके लिखावट में एक भी कोमा तक की गलती नहीं होती थी। वायसराय के नाम जाने वाले गांधी जी के पत्र हमेशा महा महादेव की लिखावट में जाते थे। वायसराय कौन थे? अंग्रेज ऑफिसर थे और उनके पास जो पत्र हमेशा जाता था, गांधी जी का पत्र, वे महादेव भाई ही लिखा करते थे। गांधी जी बोलते थे और महादेव भाई उसको लिखते थे, तो उनको काफ़ी अच्छा लगता था। इन पत्रों को देख देखकर दिल्ली और शिमला में बैठे वायसराय वायसराय लंबी सांस वास लेते रहते थे। सांस वास मतलब आहें भरती रहते भरते रहते थे। दिल्ली और शिमला में जो ये सब ऑफिसर बैठे रहते थे, वे जब इस पत्र को पढ़ते थे तो वे लोग आहें भरते थे, कहते थे काश इतने अच्छे लिखने वाले हम लोगों के लिए भी कोई हो जाता महादेव भाई के जैसा। भले ही उन दिनों ब्रिटिश सल्तनत पर कहीं सूरज न डूबा हो, लेकिन उस सल्तनत के छोटे बादशाह को भी गांधी जी के सेक्रेटरी के समान खुशनसीब कहाँ मिलता था। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि उस समय क्या था, ब्रिटिश का शासन था, लेकिन क्या है, उन लोगों को इनके जैसा वे लोग खुशनसीब नहीं थे। जिस तरह गांधी जी खुशनसीब थे महादेव भाई को पाकर, उस तरह ब्रिटिश सरकार के पास कोई ऐसे जो है विचार के व्यक्ति नहीं थे। बड़े बड़े सिविलियन और गवर्नर कहा करते थे कि सारी ब्रिटिश सर्विसों में महादेव के समान अक्षर लिखने वाला कहीं खोजने पर भी नहीं मिलता। और बड़े बड़े जो अफसर लोग होते थे, गवर्नर लोग होते थे, वे लोग कहा करते थे कि जिस तरह महादेव भाई इतने अच्छे ढंग से लिखते हैं, तो इस तरह उन लोगों को भी कोई नहीं मिल पा रहा था। इतने अच्छे जो विचार के व्यक्ति उन लोगों को नहीं मिल रहा था। तो वे लोग अंदर ही अंदर अपने आप को कोसते रहते थे, आहें भरते रहते थे कि काश महादेव भाई जैसा हमें भी कोई मिल जाता इस तरह से लिखने के लिए। क्या था उस समय तो इतना टेक्नोलॉजी बढ़ा हुआ नहीं था और अभी तो लोग मोबाइल से सारा काम कर लेते हैं और कंप्यूटर पर सारा काम हो जाता है, लेकिन पहले तो कंप्यूटर यह सब था नहीं, तो लोग को हाथ से ही लिखना पड़ता था। तो हाथ से लिखने के बाद काफ़ी समय भी लगता था और उसमें शुद्ध राइटिंग भी होना चाहिए। तो यह सारा गुण महादेव भाई में था। आगे बोल रहे हैं कि महादेव के हाथों के लिखे गए लेख, टिप्पणियाँ, पत्र, गांधी के व्याख्यान, प्रार्थना प्रवचन, मुलाकातें, वार्तालाप पर लिखी गई टिप्पणियाँ, सब कुछ फुल स्केप के चौथाई आकार वाली मोटी अभ्यास पुस्तकों में लंबी लिखावट के साथ जेट किसी गति से लिखा जाता था। वे शॉर्ट हैंड नहीं जानते थे। अब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि महादेव भाई जो भी चीज़ लिखते थे, लेख, टिप्पणियाँ, महादेव के हाथ लिखे गए लेख, टिप्पणियाँ, पत्र, गांधी जी के व्याख्यान, गांधी जी जो भी भाषण देते थे देश के लिए, वह सारी बातों को महादेव लिखते थे। और प्रार्थना प्रवचन, मुलाकातें, वार्तालाप पर लिखी गई टिप्पणियाँ, सब कुछ फुल स्केप के चौथाई आकार वाली मोटी अभ्यास पुस्तकों में लंबी लिखावट के साथ, मतलब उसमें बहुत ही लंबी लिखावट में वे लिखते थे जेट विमान के तरह। जेट विमान आप लोग जानते होंगे, जेट विमान कितने तेज गति से उड़ता है। तो उसी तरह यहाँ पर कहा गया है कि महादेव भाई जेट विमान के तरह लिखते थे, काम करते थे, काफ़ी स्पीड में लिखते थे और इतने स्पीड में लिखते थे उनको शॉर्ट हैंड नहीं आता था। मतलब वे कोई भी बात को शॉर्ट में नहीं बल्कि डिटेल में लिखते थे और काफ़ी जेट विमान की तरह, मतलब काफ़ी स्पीड में हर बात को वे लिख डालते थे, कोई भी बात उनसे छूटता नहीं था। आगे बता रहे हैं लेखक कि बड़े बड़े देशी विदेशी राजपुरुष, राजनीतिज्ञ, देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्रों के प्रतिनिधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के संचालक, मतलब देश विदेश के बड़े बड़े जो राजपुरुष होते थे, राजनीतिज्ञ होते थे जो राजनीति करते हैं, और देश विदेश के अग्रगण्य समाचार पत्र, मतलब जो प्रसिद्ध समाचार पत्र होते थे देश विदेश के, उन के प्रतिनिधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठन के संचालक, पादरी, ग्रंथकार जो बड़े बड़े ग्रंथ लिखते थे आदि गांधी जी से मिलने के लिए आते थे। और उस समय ये लोग जितने भी लोगों का नाम यहाँ दिया गया है वे लोग सब क्या करते थे, गांधी जी से मिलने आते थे। ये लोग खुद या उसके साथी संगी भी गांधी जी के साथ बातचीत को शॉर्ट हैंड में लिखा करते थे। और ये लोग जो भी आते थे उनके साथी संगी लोग, वे लोग क्या करते थे, गांधी जी जो भी बातचीत करते थे उसको वे लोग शॉर्ट हैंड में लिखते थे, मतलब छोटी लिखावट शॉर्ट में लिखते थे, संक्षेप में लिखते थे। महादेव एक कोने में बैठे बैठे अपनी लंबी लिखावट में सारी चर्चा को लिखते रहते थे। लेकिन महादेव भाई क्या करते थे, वे गांधी जी के एक भी विचार को छोड़ते नहीं थे। वे बड़े ही ध्यान से सतर्क होकर गांधी जी के मुंह से जो भी निकलता था उनको वे बहुत ही अच्छे ढंग से लंबी लिखावट में लिखते थे। मुलाकात के लिए आए हुए लोग अपनी मुकाम पर जाकर सारी बातचीत को टाइप करके जब उसे गांधी जी के पास ओके करवाने के लिए पहुंचते तो भले ही उसमें कुछ भूलें या कमियां खामियां मिल जाए, लेकिन महादेव की डायरी में या नोट बही में मजाल नहीं है कि कोमा मात्र का भी भूल हो जाए। और वे बोल रहे हैं, लेखक बोल रहे हैं कि मुलाकात करने के लिए जितने लोग वहाँ आते थे वे लोग जब टाइप करके गांधी जी के पास सारी बातचीत को लेकर पहुँचते थे ओके करवाने के लिए कि देखिए गांधी जी यह सब सही है, तो गांधी जी क्या कहते थे कि गांधी जी आगे, गांधी जी के पास जब वे लोग पहुंचते थे भूल या कमियां दिखाने के लिए, तो गांधी जी कहते थे कि महादेव के नोट के साथ थोड़ा मिलान कर लेना था ना। मतलब वे जानते थे कि महादेव भाई कितना अच्छे ढंग से कोई भी काम को करते हैं, लिखते हैं। तो उनका कहना था कि आप लोग जो भी चीज़ लिखे हैं उसको पहले आप लोगों को महादेव भाई <clears throat> जो लिखे हैं उनसे मिला लीजिए, क्योंकि <clears throat> वे तो कोई भी बात को छोड़ते नहीं हैं, एक एक बात को बड़े ही ढंग से लिखते हैं। तो आप लोगों को महादेव जी से के लिखे हुए जो लिखा हुआ नोट जो है उसमें आप लोगों को मिलान कर लेना चाहिए ताकि कोई भी बात उसमें छूट ना पाए। तो लोग क्या करते थे, दांतों तले उंगली दबाकर रह जाते थे। अब वे लोग काफ़ी मतलब आश्चर्यचकित हो जाते थे कि काश महादेव भाई इतने अच्छे ढंग से लिखते हैं और मैं क्यों नहीं इतना अच्छा ढंग से लिख पाता हूँ। आगे बोल रहे हैं कि लुई फिशर और गुंथर के समान धुरंधर लेखक, लुई फिशर और गुंथर क्या है, दोनों लेखक हैं, अपनी टिप्पणियों का मिलान महादेव की टिप्पणियों के साथ कर कर उन्हें सुधारे बिना गांधी जी के पास ले जाने में हिचकिचाते थे। और लुई फिशर जो राइटर थे और गुंथर जब जो राइटर थे, वे लोग क्या करते थे, जो भी टिप्पणियाँ लिखते थे वे सारी टिप्पणियाँ को पहले महादेव भाई के टिप्पणियाँ से मिलाते थे और उनसे जब सुधार हो जाता था, उनके पास पहुँचने के बाद जब ओके हो जाता था, महादेव भाई जब कह देते थे कि नहीं सारा सही है, तभी वे गांधी जी के पास जाते थे उस टिप्पणियाँ को लेकर। आगे लेखक बोल रहे हैं कि साहित्यिक पुस्तकों की तरह ही महादेव वर्तमान राजनीतिक प्रवाहों और घटनाओं से संबंधित अद्यतन जानकारी वाली पुस्तकें भी पढ़ते रहते थे। साहित्यिक पुस्तक तो महादेव महादेव भाई पढ़ते ही थे, लेकिन वर्तमान में क्या देश में चल रहा है, वर्तमान में क्या था, देश गुलाम था और उस समय किस तरह आज़ादी के लिए कदम उठाए जा रहे थे, गांधी जी क्या कर रहे थे और गांधी जी के साथ जितने भी सहयोग करने वाले स्वतंत्रता सेनानी लोग थे उन लोगों का क्या गतिविधि रहता था, उन सारी प्रवाहों को मतलब गतिविधियों को और घटनाओं से संबंधित अद्यतन मतलब वर्तमान जानकारी वाली पुस्तकें भी पढ़ते रहते थे। और जो भी जानकारी उनको हासिल हो इसके लिए वे क्या करते थे, वर्तमान पुस्तक को भी वे पढ़ते रहते थे। हिंदुस्तान से संबंधित देश विदेशों की ताज़ी से ताज़ी राजनीतिक गतिविधियों और चर्चाओं की नई से नई जानकारी उनके पास मिल सकती थी। मतलब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि हिंदुस्तान से संबंधित जो देश विदेश की ताज़ी से ताज़ी मतलब वर्तमान जानकारी को भी वे उस समय समाज और देश की क्या स्थिति थी और अंग्रेज की क्या गतिविधि थी, इन सब चर्चाओं की नई नई जानकारी उनके पास मिल जाती थी, उनके पास मिल सकती थी। सभाओं में, कमेटियों की बैठकों में या दौड़ती रेलगाड़ियों में, चाहे सभा हो या कमेटी हो या रेल में बैठे हो, ट्रेन में बैठे हो, ट्रेन के डब्बों में ऊपर की बर्थ पर बैठकर ठूस ठूस कर भरे अपने बड़े बड़े झोलों में रखे ताज़े से ताज़े समाचार पत्र, मतलब चाहे वे कहीं भी बैठे हों, या कमेटी में हो, सभा में हो या ट्रेन में बैठे हो, उनके पास एक झोला रहता था और उस झोले में ताज़े से ताज़े समाचार पत्र रहते थे और मासिक पत्र पुस्तकें भी वे पढ़ते रहते थे अथवा यंग इंडिया और नवजीवन के लिए लेख लिखा करते थे। यानी यहाँ पर बता बताने का लेखक कोशिश कर रहे हैं कि उनका जीवन किस तरह से व्यस्त था, वे समाज के लिए कितना काम कर रहे थे। एक पल भी उन्हें आराम नहीं था। वे जहाँ जाते थे वहाँ कुछ न कुछ देश के लिए काम करते ही रहते थे। लगातार चलने वाली यात्राओं, हर स्टेशन पर दर्शनों के लिए इकट्ठा हुई जनता के विशाल समुदाय, और क्या होता था, जब वे यात्रा करने पहुंचते थे तो हर स्टेशन पर लोग दर, उनके दर्शन के लिए इकट्ठे हो जाते थे। विशाल समुदाय, सभाओं, मुलाकातों, बैठकों, चर्चाओं और बातचीतों के बीच वे स्वयं कब खाते, कब नहाते, कब सोते या कब अपनी हाजतें रफा करते, किसी को इसका कोई पता नहीं था। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि इन विशाल समुदाय, हमेशा उनको तो समुदाय में, सभा में ही लोग देखते थे, लेकिन वे कब बैठते थे, कब खाते थे, कब सोते थे, किसी को कुछ पता ही नहीं चलता था। मतलब हर समय ऐसा लगता था कि वे काम ही करते रह रहे हैं, देश के लिए हमेशा कुछ न कुछ काम ही करते रहते थे और कब खाते थे, कब सोते थे, किसी को पता भी नहीं चलता था। इन इतना उनका जीवन व्यस्त था। वे एक घंटे में चार घंटों के काम निपटा देते थे। मतलब अपना वे इस तरह से स्पीड में काम करते थे कि एक घंटा का काम, चार घंटे का काम जो है वे एक ही घंटे में कर लेते थे। इतना स्पीड में अपना काम करते थे। वे सूत भी बहुत ही सुंदर काटते थे, क्योंकि गांधी जी चरखा चलाते थे। उनका कहना था कि देश को अगर आज़ाद दिलाना है तो स्वदेशी को अपनाओ, मतलब अपना देश में ही कपड़ा बनाएं और अपना देश में ही नमक बनाने का भी सब कुछ इंतजाम किए, तो वे सूत भी काट काटते थे। मतलब इतने व्यस्त रहते हुए भी इतना सारे काम वे करते थे। अपनी इतनी सारी व्यस्तताओं के बीच वे काटना कभी नहीं चूकते थे। मतलब चाहे कितना भी काम उनके ऊपर हो, कितने भी व्यस्त हो, लेकिन कुछ समय वे सूत काटने के लिए, कपड़े बनाने के लिए जो सूत काटा जाता है उसके लिए वे समय निकाल ही लेते थे। आगे बता रहे हैं लेखक कि बिहार और उत्तर प्रदेश के हजारों मील लंबे लंबे मैदान गंगा, यमुना और दूसरी नदियों के परम उपकारी सोने की कीमत वाले गाद, माने गाढ़ी चीज के बने हैं। आप सौ सौ कोस चल लीजिए, रास्ते में सुपारी फोड़ने लायक एक पत्थर भी कहीं नहीं मिलेगा। मतलब यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि गांधी महादेव भाई के व्यक्तित्व को यहाँ बताया जा रहा है कि उनका व्यक्तित्व कैसा था, काफ़ी निर्मल था। जिस तरह गंगा यमुना निर्मल पवित्र होते हैं, उस तरह का उनका विचार था। इसी तरह महादेव के संपर्क में आने वाले किसी को भी ठेस या ठोकर की बात तो दूर रही। और <clears throat> यहाँ पर बता रहे हैं कि महादेव भाई के संपर्क में उनसे मिलने जो भी कोई आते थे उन्हें एक बात की भी ठेस नहीं लगती थी, क्योंकि महादेव भाई बहुत ही विचार, अच्छे विचार के थे और उनके अंदर जो है काफ़ी आत्मीयता थी। वे जब भी किसी से मिलते थे बहुत ही प्रेम पूर्वक मिलते थे और जो उनसे मिलते थे काफ़ी उनसे प्रभावित होते थे।
उनकी निर्मल प्रतिभा उनके संपर्क में आने वाले व्यक्ति को चंद्र शुक्र की प्रभा के साथ दूध ही नहला देती थी। यानी उनका स्वभाव प्रतिभा इतना अच्छा था कि जब जो लोग मिलते थे तो ऐसा लगता था कि दूध से नहला देना मतलब स्वच्छ हो जाते थे, पवित्र हो जाते थे और उनके व्यक्तित्व से लोग प्रभावित हो जाते थे। उसमें सराबोर होने वाले के मन में उनके इस मोहनी का नशा कई कई दिन तक उतरता नहीं था। यानी यहाँ पर कह रहे हैं कि उनसे मिलकर लोग सीखते थे कि जीवन को कैसे जिया जाए और ऐसा नशा छा जाता था उनसे मिलने के बाद। उनसे लोग इतने प्रभावित हो जाते थे क्योंकि उनका विचार इतना निर्मल था, वे इतने प्रेम पूर्वक हृदय से सबसे मिलते थे कि ऐसा लगता था जैसे भाई भाई हो, जिस तरह अपने परिवार से लोग व्यवहार करता है उसी तरह प्रेम से हर आदमी को अपना समझते थे, हर आदमी से प्यार करते थे, किसी को के लिए उनके मन में वैर की भावना नहीं थी। ऐसा लगता था कि सबके हृदय में वे समा जाते थे। तो लोग कई कई दिनों तक उनके विचार से प्रभावित होते थे। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं, आगे कह रहे हैं कि महादेव का समूचा जीवन और उनके सारे कामकाज गांधी जी के साथ एक रूप होकर इस तरह गुथ गए कि गांधी जी से अलग करके उनको अकेला कोई कल्पना भी नहीं कर सकते थे। अब जब से गांधी जी के साथ महादेव भाई मिले तब से उन्हें कभी भी गांधी जी के से अलग हुए नहीं रहे, हमेशा वे गांधी जी के साथ ही रहते थे और एक एक गांधी जी के काम को बहुत ही ढंग से निप, निपटाते थे। कामकाज की अनवरत व्यस्तताओं के बीच कोई कल्पना भी न कर सके इस तरह समय निकाल कर लिखी गई प्रतिदिन की उनकी डायरी की वे अनगिनत अभ्यास पुस्तकें आज भी हैं, आज भी मौजूद हैं। और यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि भले ही महादेव भाई देश की आज़ादी के लिए कई तरह के काम में जुट गए थे, गांधी जी के साथ काफ़ी व्यस्त थे, लेकिन उनकी फिर भी वे डायरी भी लिखते थे और डायरी में एक एक बात लिखते थे। आज भी वह डायरी मौजूद है, आज भी देखा जा सकता है। आगे लेखक कह रहे हैं कि प्रथम श्रेणी की शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा और मनोहारी लेखन शैली की ऐश्वर्य देन महादेव को मिली थी। और यहाँ पर कह रहे हैं कि शिष्ट संस्कार संपन्न भाषा मतलब उच्च विचार वाले आदर्श विचार, यहाँ कह सकते हैं कि प्रथम श्रेणी की शिष्ट संस्कार मतलब उनके अंदर काफ़ी उच्च भावना थी, शिष्ट संस्कार मतलब बहुत ही अच्छे उनके संस्कार थे और उनकी लेखन शैली और लिखने की जो शैली थी काफ़ी अच्छी थी। ऐसा लगता था कि ईश्वर की कृपा से उन्हें यह गॉड गिफ्ट मिला है। यद्यपि गांधी जी के पास पहुंचने के बाद घमासान लड़ाइयों, और यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि भले ही गांधी जी के पास पहुंचने के बाद क्या हुआ, बहुत तरह के आंदोलन हुए, लड़ाइयाँ हुए हुई और समाचार पत्रों की चर्चाओं के भीड़ भरे प्रसंगों के बीच केवल साहित्यिक गतिविधियों के लिए उन्हें कभी समय नहीं मिलता था। और इस तरह की स्थिति हो गई थी देश की, जो अंग्रेज को हटाने के लिए बहुत तरह की सभाएं किया जाता था, आंदोलन किया जाता था और बहुत तरह के लड़ाइयाँ भी लड़ी गई थी, लेकिन उन्हें साहित्य लिखने के लिए कभी भी समय नहीं मिल सका। फिर भी गांधी जी की आत्मकथा, गांधी जी की जो आत्मकथा है सत्य के प्रयोग, यह काफ़ी प्रसिद्ध है। सत्य के प्रयोग का अंग्रेजी अनुवाद उन्होंने किया। सत्य का प्रयोग जो गांधी जी लिखे थे उसको अंग्रेजी भाषा में महादेव भाई लिखे, जो नवजीवन में प्रकाशित होने वाले मूल गुजराती की तरह हर हफ्ते यंग इंडिया में छपते रहा। और क्या हुआ, यह नवजीवन के प्रकाशित होने वाले मूल गुजराती की तरह हर हफ्ते वह यंग इंडिया में छपता रहा। बाद में पुस्तक के रूप में उसके अनगिनत संस्करण सारी दुनिया के देशों में प्रकाशित हुए। और बाद में क्या हुआ, पुस्तक के रूप में अनगिनत बहुत सारे संस्करण छपे जो सारी दुनिया के देशों में प्रकाशित हुए और बिके। सारी दुनिया के लोग यह जानना चाहते थे कि आखिर गांधी जी सत्य का प्रयोग, सत्य के प्रयोग में क्या लिखे हैं, और वे लोग भी कुछ सीखना चाहते थे कि गांधी जी किस तरह से देश की आज़ादी के लिए किस तरह से काम कर रहे हैं। तो आगे बोल रहे हैं लेखक कि सन 1934-35 में गांधी जी वर्धा के महिला आश्रम में, 1934-35 में क्या हुआ, गांधी जी वर्धा के महिला आश्रम में और मगनवाड़ी में के बाद अचानक मगनवाड़ी से चलकर शेगांव की सरहद पर एक पेड़ के नीचे जा बैठे। अब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि 1934-35 में क्या हुआ, गांधी जी वर्धा, वर्धा एक जगह का नाम है जहाँ काफ़ी गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पर एक महिला आश्रम था। मगनवाड़ी में रहने के बाद अचानक मगनवाड़ी से चलकर शेगांव की सरहद पर एक पेड़ के नीचे जा बैठे। <clears throat> मतलब एक पेड़ के नीचे वे बैठ गए। उसके बाद वहाँ से एक दो झोपड़े बने और फिर फिर धीरे धीरे मकान बनकर तैयार हुए। और क्या हुआ, काफ़ी वहाँ गर्मी पड़ती थी तो वहाँ पर एक झोपड़ा जो होता है, हट जिसको बोलते हैं, वह बनाया गया और फिर वहाँ पर धीरे धीरे एक मकान भी बना, क्योंकि लंबी दूरी लोग को तय करना पड़ता था, आराम करने के लिए कोई जगह नहीं था, तो वहाँ पर एक मकान तैयार किया गया। तब तक महादेव भाई दुर्गा बहन और चिरंजीव नारायण के साथ मगनबाड़ी में रहे। तब तक क्या किए महादेव भाई जो हैं दुर्गा बहन और चिरंजीव नारायण के साथ मगनबाड़ी में ही रहे। वहीं से वे वर्धा की असह्य गर्मी में रोज सुबह पैदल चलकर सेवाग्राम पहुंचते थे। और फिर बता रहे हैं कि वर्धा की असह्य गर्मी, वर्धा में काफ़ी गर्मी पड़ती है, वहाँ से वे रोज़ पैदल चलते थे क्योंकि उस समय सवारी नहीं थी, काफ़ी कष्ट का अनुभव होता होगा उन्हें। वहाँ दिन भर काम करके शाम को वापस पैदल आते, मतलब वे पैदल ही जाते थे और पैदल ही वापस आते थे। जाते आते पूरे ग्यारह मील चलते थे, मतलब प्रत्येक दिन उन्हें ग्यारह मील की दूरी तय करनी होती थी और काफ़ी गर्मी पड़ती थी। तो इस पाठ में यह दिखाया गया है कि देश की आज़ादी के लिए महादेव भाई का कितना योगदान है, वे कितना कष्ट उठाकर देश की आज़ादी के लिए काम किए हैं। रोज़ रोज़ का यह सिलसिला लंबे समय तक चला, मतलब ग्यारह मील उनका रोज़ का यह काम हुआ कि रोज़ उन्हें ग्यारह मील जाना और आना हो जाता था। कुल मिलाकर इसका जो प्रतिकूल प्रभाव पड़ा, मतलब यह क्या हुआ, उनके स्वास्थ्य पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ा, क्योंकि एक तो भीषण गर्मी थी और ग्यारह मील रोज़ उनको जाना और आना होता था, तो काफ़ी थकावट भी होती थी, काफ़ी उन्हें कमजोरी भी हो गया था। उनकी अकाल मृत्यु के कारण वे में वे एक कारण माना जा सकता है। और क्या हुआ, अकाल मृत्यु मतलब समय से पहले अगर कोई मृत्यु हो जाती है तो उसको अकाल मृत्यु कहा जाता है। तो क्या हुआ, इस तरह से महादेव भाई ग्यारह मील रोजाना चलते थे और वर्धा की अस्नेह असह्य गर्मी, मतलब काफ़ी भीषण गर्मी थी, तो यह कारण भी हो गया उनकी अकाल मृत्यु हो गई। इस मौत का घाव गांधी जी के दिल में उनके जीते जी बना रहा और गांधी जी जो है काफ़ी चिंतित हो गए। और महादेव की महादेव जी की मृत्यु के बाद क्या हुआ, गांधी जी काफ़ी चिंतित हो गए। वे भर्तृहरि के भजन का यह पंक्ति हमेशा दोहराते। भर्तृहरि भर्तृहरि कौन है? एक संत है, उनका भजन है ए रे जख्म जोग नहीं न जसे, मतलब यह घाव कभी योग से भरेगा नहीं। मतलब कहने का मतलब यह था कि गांधी जी उनके मृत्यु से इतने दुखी हो गए कि इस भजन को बार बार दोहराते रहते थे, उनकी याद करते रहते थे और कहते थे कि यह घाव कभी नहीं भर सकता है। महादेव भाई और समय यहाँ से छोड़कर चले गए, यह घाव कभी भी नहीं भर सकता है। उन्हें हमेशा महादेव भाई की याद आती रही। बाद के सालों में प्यार प्यारे लाल जी से कुछ कहना होता। बाद में क्या हुआ, जब प्यारे लाल जी काम को संभालने लगे महादेव भाई के जाने के बाद, तब वे उनको क्या कहते थे, गांधी जी उनको बुलाते तो उस समय भी अनायास उनके मुंह से महादेव ही निकलता था और प्यारे लाल जी को क्या बोलते थे, महादेव कहकर ही पुकारते थे, क्योंकि लंबे समय से महादेव उनके साथ रहे, इसलिए कभी-कभी बोलते समय प्यारे लाल जी को महादेव कह के ही <clears throat> गांधी जी बुलाते थे। तो इसी के साथ पार्ट टू समाप्त होता है। आशा <clears throat> आशा है आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा, और अगर अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि यह पाठ आपको कैसा लगा। और कोई प्रॉब्लम हो, कोई परेशानी हो तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। आ, आगे मैं फिर मिलूंगी नए।